जय माता दी बंधु, कैसे हैं आप सब लोग? एक बार फिर से आपका बहुत स्वागत है Deshi Bhakti के इस खास वीडियो में जो कि बनाया गया है मिथुन राशि के लिए बनाया गया है कुछ भविष्यवाणियों के लिए दिनांक 5 अगस्त 2020 से लेकर 15 अगस्त 2020 के लिए। इस पूरे वीडियो में हम आपको बताएंगे आपके पारिवारिक जीवन के बारे में, स्वास्थ्य के बारे में, व्यापार के बारे में, बिजनेस के बारे में, प्रेम जीवन के बारे में, सब कुछ। इसलिए इस वीडियो को बिल्कुल आखिरी तक जरूर देखें। Deshi Bhakti चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके घंटी दबाकर बेल आइकन जरूर दबाएं और ऑल जरूर सिलेक्ट करें। बंधु, वीडियो को हम शुरू कर रहे हैं, इसलिए आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। सूर्य इस महीने पराक्रम भावगत गोचर करेंगे। श्री मंगल 16 अगस्त से आय भावगत गोचर करेंगे। श्री बुध 2 अगस्त से धन भावगत और 17 अगस्त से पराक्रम भावगत गोचर करेंगे। श्री बृहस्पति 30 जून से वक्री होकर दारा भावगत गोचर करेंगे। श्री शुक्र 1 अगस्त से लग्न भावगत गोचर करेंगे और श्री शनि अष्टम भाव में गोचर करेंगे। राहु का गोचर लग्न भाव में और केतु का गोचर दारा भाव में रहेगा। बताते हैं आपको आपके करियर और व्यवसाय के बारे में। इन दिनों मिथुन राशि के जातक और जातिकाएं संबंधित फिल्म और कला और सुरक्षा, इंजीनियरिंग आदि के क्षेत्र में कई मौके और लंबे करियर को प्राप्त करने में सफल रहेंगे। बहुत संभव है कि अचानक ही आपको कोई लाभ प्राप्त होता रहेगा। हालांकि इस भाव के स्वामी का दारा भावगत पाप ग्रह से संबंध बना हुआ रहेगा। ऐसे में आपको कई मुश्किलों से गुजरना पड़ेगा, यानी सफलताओं की स्थिति और करियर को बढ़ाने के लिए आपको अधिक मेहनत की जरूरत बनी हुई रहेगी। हालांकि व्यापारिक जीवन की सहभागिता बनी हुई रहेगी। आपको बताते हैं आपके प्रेम और संबंध के बारे में। मिथुन राशि वालों को इन दिनों स्वजनों के साथ और निकटता को बढ़ाने और पारिवारिक मामलों में समस्याओं को सुलझाने में अच्छी प्रगति की स्थिति बनी हुई रहेगी। उन्हें इस समय आप समय दें और उनसे मिलने की प्रोसेस को, प्रक्रिया को तेज करने में आप लगे हुए रहेंगे। हालांकि प्रेम संबंधों में शुक्र का पीड़ित होना अचानक ही आपके लिए कोई बड़ी परेशानी की स्थिति को खड़ा कर सकता है, इसलिए ध्यान देने की जरूरत बनी हुई रहेगी, क्योंकि संबंध को बनाए रखने के लिए आपको और सख्त होने की जरूरत रहेगी। यानी आप इन दिनों पाप ग्रही प्रभाव होने से आप कुछ परेशान रहेंगे। आपको बताते हैं आपकी वित्तीय स्थिति के बारे में। इन दिनों मिथुन राशि के जातक और जातिकाएं आर्थिक सोपानों की तरफ रहेंगे। इन दिनों आपको संबंधित तकनीक, चिकित्सा, सुरक्षा और उत्पादन के क्षेत्रों में अच्छा लाभ मिलने के आसार बने हुए रहेंगे।
यानी धन कमाने और संग्रहण की स्थिति और पुष्ट और चुस्त बनी हुई रहेगी, यानी संबंधित क्षेत्रों में इन दिनों आपको लाभ मिलना तय रहेगा। आप अपने कामों को और सटीक ढंग से करने में लगे हुए रहेंगे, इसलिए आपको कोई ना कोई लाभ अवश्य ही होगा। इन दिनों आपकी मुलाकात दोबारा किसी प्रभावशाली व्यक्ति से होने के बहुत चांसेस रहेंगे। आपको बताते हैं आपकी शिक्षा और ज्ञान के बारे में। इन दिनों मिथुन राशि के जातक एवं जातिकाओं को संबंधित निर्देशन, प्रबंधन, कला, फिल्म के क्षेत्रों में अधिक प्रासंगिक बने हुए रहेंगे। आपके द्वारा लिए गए निर्णय बहुत हद तक इन दिनों कारगर होने वाले रहेंगे। यदि आप अध्ययनरत हैं तो आपको इन दिनों अच्छी सफलता रहेगी, यानी बौद्धिक विकास और अनुसंधान के लिए भी यह दिन उपयोगी बने हुए रहेंगे। आप अपने संबंधित क्षेत्रों में सफलता की पताका लहराते हुए रहेंगे। हालांकि कुछ प्रयासों में ग्रहीय गोचर के कारण परेशानी भी आती रहेगी, इसलिए अध्ययन और अध्यापन को लाभकारी बनाने के प्रयास रहेंगे तो अच्छा रहेगा। बताते हैं आपको आपके स्वास्थ्य के बारे में। इन दिनों मिथुन राशि वालों को स्वास्थ्य को सुधारने और रोग प्रतिरोधक क्षमताओं को बढ़ाने में बड़ी ही सहजता के साथ चलने की जरूरत बनी हुई रहेगी, क्योंकि पाप एवं शुभ ग्रह दोनों की स्थिति बनी हुई रहेगी। ऐसे में आप अपने कामों को और तत्परता के साथ करने में लगे हुए रहेंगे। हालांकि कभी-कभी पीड़ाएं और दर्द परेशान करते हुए रहेंगे, इसलिए ऐसे में संबंधित ग्रहों का उपचार लें और किसी रोग विशेषज्ञ की सलाह से ही दवा आदि का सेवन अगर आप करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इन दिनों आपको ओम भ्राम भ्रीम भ्रोम सा राहुए नमः मंत्र का जाप करवा, करना चाहिए या फिर किसी से करवाना चाहिए। तो बंधुओं, यह था वीडियो मिथुन राशि के लिए 5 अगस्त से लेकर 15 अगस्त 2020 के लिए। अगर आपने Deshi Bhakti चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, घंटी दबाएं और ऑल जरूर सेलेक्ट करें। कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक जरूर करें।